प्रमोद प्रेमी का मामला जो पूरा भोजपुरी इंडस्ट्री में फैल चुका है, वहीं रितेश पांडे का बहुत ही बड़ा बयान आया है प्रमोद प्रेमी के मामले में। क्या बयान है, चलिए आप लोग को इस वीडियो में बताते हैं। प्रमोद प्रेमी ने अपनी पत्नी के साथ बहुत ही बड़ा धोखा किया, ऐसा उनकी पत्नी का कहना है। कहना है कि लगभग बारह साल जो है दोनों ने साथ में समय बिताया और जब प्रमोद प्रेमी कुछ नहीं थे तब उनकी पत्नी ने प्रमोद प्रेमी का साथ दिया, लेकिन प्रमोद प्रेमी ने उनको बिना डाइवोर्स के, बिना मेंटेनेंस चार्ज के, बिना किसी खर्चे के जो है वो छोड़ दिया और तीसरी शादी भी प्रमोद प्रेमी ने कर लिया। ये जो पत्नी है प्रमोद प्रेमी की दूसरी पत्नी थी, ऐसा इनकी पत्नी का कहना है। इनकी पत्नी का ये भी कहना है कि प्रमोद प्रेमी का जो पहला शादी था उनके बारे में इनको नहीं पता था। इनका कहना है कि प्रमोद प्रेमी शादी किए थे, गौना नहीं हुआ था और ये बात जो है जब इन्होंने प्रमोद प्रेमी से शादी करी उसके बाद पता चला। और साथ में इन्होंने ये भी कहा कि प्रमोद प्रेमी के पूरे घर में दोनों के रिश्ते के बारे में पता था और दोनों साथ में काम करते थे। जो एक्ट्रेस इनका नाम प्रियंका राय है, इनको आप लोगों ने प्रमोद प्रेमी के साथ देखा होगा, फिल्मों में देखा होगा, गानों में देखा होगा। अचानक से खबर आती है, प्रियंका राय लाइव आती हैं और कहती कि एक साल से ये सारी चीज़ें मेरे साथ चल रही थी और एक साल से मैं सोच रही थी कि ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, नहीं ठीक हुआ। मजबूरन मुझे मीडिया के सामने आना पड़ा और मैं लाइव नहीं आना चाहती थी, लेकिन मुझे लाइव आना पड़ा। लाइव आकर के उन्होंने बहुत सारे राज खोले, प्रमोद प्रेमी के बारे में बताया, उनके भाई के बारे में बताया और ये भी बताया कि किस प्रकार से उनको टॉर्चर किया जाता था। उन्होंने ये भी बताया कि प्रमोद प्रेमी जो है उनको छोड़ करके तीसरी शादी कर चुके हैं और मुंबई में पत्नी को रखते हैं। साथ में ये भी कहते हैं कि और सारे एक्ट्रेसेस से प्रमोद प्रेमी का अफेयर चलता है और इन्होंने ये भी कहा कि बिना किसी मेंटेनेंस चार्ज के, बिना किसी इन्फॉर्मेशन का जो है प्रमोद प्रेमी ने इनको छोड़ दिया, तलाक भी नहीं दिया। और इनका ये भी कहना है कि इस हाल में वो कहाँ जाएंगे। उन्होंने इनका ये भी कहना है कि जब इन्होंने भोजपुरी इंडस्ट्री में काम किया प्रमोद प्रेमी के साथ तो उस काम का एक रुपये भी इनको नहीं मिला है। वहीं भोजपुरी के जो सुपरस्टार हैं रितेश पांडे, उनका एंट्री हुआ है। रितेश पांडे का कहना है कि प्रमोद प्रेमी जो है, उन्होंने कहा कि मैं प्रमोद प्रेमी को पर्सनली जानता था, प्रमोद प्रेमी मुझे एक अच्छे और नेक दिल इंसान लगते थे, लेकिन ये जो घटना हुई है ये बहुत ही दुखद घटना है। और साथ में रितेश पांडे ने यह भी कहा कि इसकी जो जांच पड़ताल होनी चाहिए और जो भी सही है, जो भी गलत है, जो भी गलत है उसको सज़ा भी मिलना चाहिए। प्रशासन को भी इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि ऐसे किसी के भी साथ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जो चीज़ें होती है इससे हमारी इंडस्ट्री बदनाम होती है। इस प्रकार से रितेश पांडे का बयान आया है। और साथ में प्रियंका राय जो है प्रमोद प्रेमी की पत्नी, उनका कहना है कि प्रशासन भी इनकी नहीं सुन रही है, ये प्रशासन के पास जा भी रही हैं तो प्रशासन जो है एक्शन नहीं ले रहा है। इनका ये भी कहना है कि प्रशासन भी शायद इनसे मिला हुआ है। वैसे आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो को लेकर।